जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों, मैं अनुज चौधरी एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं DREAMERS ACADEMY के ऑनलाइन पोर्टल पर। ठीक है, राउंड टू में चॉइस फिलिंग की जो लास्ट डेट है वो 5 मई रात को ग्यारह बज के पचपन मिनट तक है। तो आप जल्दबाजी में कोई भी काम ना करें, आप आज शाम तक का आराम से टाइम लो, अपना चीजों को एनालाइज करो, उसके बाद ही स्कूल फिलिंग करना। मैं आपको तीन काम ऐसे, वो तीन फॉर्मूले बता रहा हूं जिससे आप किसी भी स्कूल में अपनी कैटेगरी की कितनी सीटें बची हैं, कितनी रह गई हैं, कितनी फिल हो चुकी हैं, कट ऑफ क्या है या क्या नहीं है, आप खुद ही निकाल सकते हैं। मैं वो फॉर्मूला आपको देने जा रहा हूं। आपको क्या करना है, देखो मैंने खुद ले ली। आपको एक ब्लैंक पेपर लेना है और एक पेंसिल लेके बैठना है। मैं एक एग्जाम्पल दूंगा एक स्कूल का, एक एग्जाम्पल एक ही स्कूल का दूंगा, उसके बाद आप जिस भी स्कूल का निकालना चाहो आप खुद निकाल सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आपको जाना है all India Sainik school admission counselling की वेबसाइट पे। यहां पे ये स्कूल इंफॉर्मेशन का ऑप्शन मिलेगा। सबसे पहला उसमें है सीट मैट्रिक्स। मैंने सीट मैट्रिक्स पर क्लिक किया, ठीक है। यहां पर क्लास सिक्स्थ भी है, क्लास नाइन्थ भी है। आप क्लास सिक्स्थ के हैं तो क्लास सिक्स्थ चूज कर लीजिए, आप क्लास नाइन्थ के हैं तो आप नाइन्थ चूज कर लीजिए। मान लीजिए मैं एक बच्चा हूं और मैं क्लास सिक्स्थ के से मैंने पेपर दिया है और मान लीजिए मैं बिहार से रहने वाला हूं और मैं जनरल कैटेगरी का हूं, ठीक है, तो मैंने क्लास सिक्स चूज किया, ठीक है। क्लास सिक्स में सैनिक और न्यू सैनिक दोनों का ऑप्शन है, क्लास नाइन्थ में सिर्फ सैनिक का ऑप्शन आएगा और मैंने यहां कर दिया सर्च। और जब सर्च किया तो मुझे तो तैंतीस के तैंतीस Sainik School का डेटा चाहिए ना, मुझे तो तैंतीस के तैंतीस Sainik School का डेटा चाहिए, लेकिन यहां पहले ऑप्शन पे है Sainik School कालीकरी। तो आपको बाकी सभी स्कूल का Formula कैसे लगाना है मैं वो आपको एक स्कूल का करके बता रहा हूं। सबसे पहले मैंने देखा कि सर अगर मैं बिहार का हूं और मुझे Sainik School कालीकरी चूज करना है तो उसका डेटा कैसे निकालेंगे। Sainik School कालीकरी में आप, आप अच्छे आदमी बन के पूरे भारत के सभी स्टेट के सभी कैटेगरी का नंबर नहीं लिखोगे, नहीं। आप बॉय हो तो सिर्फ बॉय का, बिहार के हो तो सिर्फ बिहार का, और जनरल कैटेगरी के हो तो सिर्फ जनरल कैटेगरी का डेटा लिखोगे, बाकी आपको कोई मतलब नहीं। मैंने देखा सर Sainik School कालीकरी में अदर स्टेट की जनरल कैटेगरी से टोटल वैकेंसी थी टेन, तो आप लिखोगे Sainik school Kalikari general category total vacancy कितनी थी दस, यानी कि सर पूरे भारत से जनरल कैटेगरी के दस बच्चे आ सकते हैं। मैंने कहा ठीक है। अब यहां पे देखो स्कूल इंफॉर्मेशन में दोबारा से जाएंगे, नीचे मिलेगा स्टेट वाइज फील्ड वैकेंसी कि राउंड वन में कितनी वैकेंसी भर चुकी है। आप क्लास सिक्स हैं तो सिक्स चूज करेंगे, ठीक है। और जिस Sainik School में आप गए थे भैया, याद रखना ये बात, जिस सैनिक, Sainik School कालीकरी की बात हो रही थी ना, तो Sainik School कालीकरी चूज किया, उस पर किया मैंने सर्च, और सर्च करके मैंने, मैंने देखा तो मैंने देखा कि सर यहां उनतीस आ रहा है। अरे ये उनतीस जनरल, डिफेंस, एसटी, एसटी, ओबीसी सबको मिलाकर है। इस उनतीस में से दस सीट किसकी थी? जनरल की थी। एक स्टेट से सात बच्चे आ सकते हैं, बिहार के दो बच्चे आ चुके हैं।
यानी कि सर एक स्टेट से ज्यादा से ज्यादा सात बच्चे आ सकते हैं और बिहार से दो बच्चे आए आ चुके हैं, यानी कि बिहार से अभी पांच बच्चों का और एडमिशन हो सकता है। लेकिन सर मुझे इतना और बता दो कि ये दो बच्चे किस कैटेगरी से आए हैं, फिर मुझे पूरा डेटा पता लग जाएगा। तो मैंने यहां पे कहा कि सर दस सीटें पूरे भारत से आनी थी Sainik School कालीकरी में, और बिहार से दो सीटें आ चुकी हैं, और इक्वल टू का साइन करके लिखोगे कि फाइव और उसके बाद लिखोगे प्लस कि पांच सीटें अभी और आनी है। तो सर इसकी कैटेगरी कैसे पता करूं मैं? तो कैटेगरी पता करने के लिए क्या करना है, कितनी यहां पर देखो जो बच्चों का एडमिशन हुआ है उसके मार्क्स कितने हैं, कितनी Cut off है 271, क्लियर है। तो अब आप फिर से स्कूल इंफॉर्मेशन में जाएंगे, स्कूल वाइज Cut off वाला ऑप्शन चूज करेंगे, और इसमें अगर आप क्लास सिक्स के हैं तो क्लास सिक्स चूज करेंगे, स्कूल टाइप में Sainik School चूज करेंगे, राउंड कौन सा था, वन था, और कौन से Sainik School की बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे Sainik School कालीकरी की, तो कालीकरी पे गए, ठीक है, और इस कैटेगरी कौन सी थी, अदर स्टेट, और कर दिया सर्च। सर्च करने के बाद में यहां जो डेटा उत्तर, यहां पे उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान, मणिपुर, कर्नाटक, किसी से कोई मतलब नहीं, हमें मतलब है बिहार से। बिहार से मतलब है बिहार का कितने बच्चों का एडमिशन हुआ था वहां, दो का, ठीक है। क्यों, देखिए गर्ल, ये गर्ल्स की वैकेंसी है, गर्ल्स की Cut off तो 271 थी, ये जनरल की Cut off है। देखो बिहार से सिर्फ जनरल की Cut off लगी है, क्योंकि यहां लिख रहा है, कैसे पता चला, ये लिख रहा है बिहार से अदर स्टेट अनरिजर्व्ड, अनरिजर्व्ड मतलब जनरल, बिहार से जिन बच्चों का वहां एडमिशन हुआ है वो दोनों बच्चे अनरिजर्व्ड यानी कि जनरल कैटेगरी के थे जो वहां गए हैं। तो यानी कि सर बिहार में पूरे भारत से टोटल बच्चे कितने आने थे, दस, एक स्टेट से कितने आ सकते थे, सात, और दो बच्चे जनरल कैटेगरी के पहले ही पहुंच चुके हैं। कितने बच्चे और पहुंच सकते हैं वहां, पांच और पहुंच सकते हैं, ठीक है। तो यहां पे कितने आपके ये हो गए, क्या हो गए, तो भैया यहां पे अभी पांच वैकेंसी और हैं, तो वहां पे अभी आपकी वैकेंसी है, आपको बाकी किसी भी स्टेट से कोई लेना देना नहीं है। तो आप इस तरीके से बाकी किसी भी Sainik School का पूरा डेटा निकाल सकते हैं। और प्लीज आप जो भी Sainik School चूज करें, आप एक अलग पेज पे एक और डेटा निकालेंगे। आप जो भी Sainik School चूज करेंगे उस Sainik School के राउंड वन की Cut off आपके मार्क्स से, आपके मार्क्स से दो चार पांच हद से या दस नंबर ज्यादा होनी चाहिए। उससे ज्यादा Cut off अगर आपके मार्क्स से राउंड वन की है तो राउंड टू में आपको स्कूल अलॉट नहीं होगा, ठीक है। और जिन बच्चों के मार्क्स बहुत कम हैं, दो सौ से नीचे वाले बच्चे हैं, आप तैयारी शुरू कर दीजिए बेटा, ठीक है, आप तैयारी शुरू कर दीजिए नेक्स्ट एग्जाम की, क्योंकि इस साल आपका एडमिशन मुश्किल है, क्योंकि आपने देखिए राउंड वन की Cut off जो है बहुत ज्यादा है, दो सौ साठ दो सौ सत्तर नंबर तक Cut off है। तो आज का ये सेशन हम यहीं स्टॉप करते हैं। जय हिंद, thank you, take care.